नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका अपने YouTube channel craftbyvandana में। आज हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे कि आप घर पर ही एक साल तक अपनी मटर को फ्रोज़ करके कैसे रख सकते हैं। हम सबको पता है सर्दियों का मौसम जा रहा है, सर्दियों के मौसम के साथ साथ मटर का सीज़न भी चला जाता है। ऐसे में अगर हमें कभी मटर की सब्ज़ी बनानी होगी या फिर कुछ भी बनाना होगा तो हमें मार्केट से frozen matar लेके आनी पड़ती है, जो कि काफ़ी कॉस्टली होती है। तो आज हम इन्हें घर पर ही फ्रोज़ करके रखेंगे, यानी कि आप इन मटर को एक साल तक घर पर ही फ्रोज़ करके आसानी से रख सकते हैं। तो चलिए मटर को फ्रोज़ करने की प्रोसेस को हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें मटर के दानों को लेना है और उसमें से सारे ख़राब मटरों को निकाल देना है, यानी कि ख़राब मटर बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए। उसके बाद इन्हें दो से तीन बार साफ़ पानी में हमें वॉश करना है। इसके बाद हमें एक पतीला लेना है और उस पतीले में आधा पतीला पानी ऐड करना है। इसके बाद गैस को ऑन करना है और उसमें दो चम्मच चीनी और एक चम्मच खाने वाला नमक ऐड करना है। दोनों को अच्छे से हम चलाएंगे और थोड़ा सा गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। जब तक गर्म होता है तब तक हमें एक पतीले में पानी लेना है और उसमें बर्फ़ के टुकड़ों को डाल देना है, जिससे कि ये पानी चिल्ड हो जाए, यानी कि बहुत ज़्यादा ठंडा हो जाए। तो हम सारे बर्फ़ के क्यूब्स को इसके अंदर फिल कर देंगे। अब जो हमारा पतीले का पानी है वो थोड़ा सा गर्म हो गया होगा। अब हम क्या करेंगे, इसको अच्छे से चलाएंगे और इसमें सभी मटर के दानों को डाल देंगे। अच्छे से मटर डालने के बाद हम इसको सिर्फ इतनी देर तक ही गैस पे रखेंगे जब तक कि सारी मटर ऊपर नहीं आ जाती, यानी कि हमें इसको बॉईल नहीं करना है। बॉईल करते ही मटर में स्मेल आने लग जाएगी और आपकी मटर बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगी। अब जैसे ही हमें हल्का सा ये लगे कि सारी मटर ऊपर आ गई हैं तो गैस को बंद करना है और सारी मटर को गर्म पानी से निकाल करके बर्फ़ वाले पानी में ऐड करना है। अब आप देखिए कितना प्यारा सा कलर जो है मटर में आ गया है। और अब हमें क्या करना है, बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर ये स्टेप फॉलो नहीं किया तो आपकी मटर ख़राब हो जाएंगे। आपको कोई भी सूती कपड़ा लेना है और उस पर सारे के सारे मटर को फैलाना है, कम से कम चार से पाँच घंटे और हो सके तो ओवरनाइट के लिए। मटर को कभी भी धूप में नहीं सुखाना है, कोई भी पंखे में नहीं सुखाना है, आपको नॉर्मल रूम टेम्परेचर पे इसको डालना है। और इसको ओवरनाइट के लिए हम यहाँ पे छोड़ देंगे या फिर तीन से चार घंटे के लिए इसको छोड़ देंगे। तीन से चार घंटे बाद आप देखेंगे कि जो हमारी मटर है वो सॉफ्ट हो गई है और बस यही टाइम है इनको स्टोर करने का। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कोई भी जिप वाला बैग लेना है, ट्रांसपेरेंट बैग भी आते हैं। अगर आपके पास ट्रांसपेरेंट बैग नहीं है तो आप तो आप मेरी तरह जैसे कि नमकीन के पैकेट आते हैं, इनको यूज़ कर सकते हैं। इनको अच्छे से वॉश करना है और सुखा देना है, क्योंकि मेरे पास जो है ट्रांसपेरेंट बैग नहीं थे और मार्केट में भी मुझे नहीं मिले, इसलिए मैं इसी बैग का यूज़ कर रही हूँ, क्योंकि ये भी जिप वाला बैग ही है। इसको अच्छे से वॉश करेंगे और इसको सूखने के लिए छोड़ देंगे। जब बैग हमारा सूख जाएगा तब हम इसके अंदर इन मटरों को फिल करेंगे। तो यहाँ पर सिर्फ मैंने एक किलो मटर ही फ्रोज़ करके आपको दिखा रही हूँ, क्योंकि मैंने ऑलरेडी मटर फ्रीज़ में फ्रोज़ करके रखी हुई है। तो यहाँ पर आपको एक प्रोसेस को ध्यान देना है, जब भी आप जिप वाला बैग, कैसा भी बैग यूज़ करें तो उसको आपको क्या करना है, आधा ही रखना है, पूरा ऊपर तक नहीं भरना है। और जैसे मैं यहाँ पर इसको बंद कर रही हूँ, इसकी गैस को बाहर निकालते हुए इसको प्रॉपर तरीके से बंद करना है। बंद करने के बाद आपको इस बैग को अपने फ्रिज में नहीं रखना है। फ्रिज में रखेंगे तो ख़राब हो जाएगा, तो आप इसको अपने फ्रीज़र में स्टोर करके रखेंगे। जी हाँ, फ्रिज में नहीं रखेंगे, फ्रीज़र में स्टोर करके रखेंगे। और इस तरह से अगर आप अपने मटर को फ्रोज़ करके रखेंगे तो आपकी मटर एक साल तक ख़राब नहीं होगी।